प्रश्न 41 सामान्य विज्ञान से प्रश्न है, समजाति एवं तुल्य रूप अंगों की बात की गई है। इंग्लिश में थोड़ा सा आसान है, homologous organs, analogous organs. Homologous अर्थात समजात अंग, जिनकी, जिनका जन्म समान हो, अर्थात उनका विकास एक प्रकार के पूर्वजों से हुआ। समजात और तुल्य रूप अंगों के अध्ययन से हमें मानव का या जीवों का उद्विकास समझने में आसानी होती है। बहुत सामान्य भाषा में समझाने का प्रयास करते हैं। समजात अंग वो होते हैं जो एक ही प्रकार के पूर्वज से उत्पन्न हुए, अर्थात उनकी आंतरिक संरचना समान है, किंतु जैसे जैसे जीव पर्यावरण में अपने आप को अनुकूलित बनाते गए, वो अलग-अलग कार्यों के लिए अनुरूप अनुकूलित होते गए। अर्थात समजात अंग वो अंग हैं जो कि आंतरिक संरचना और उनका पूर्वज जिससे उनका विकास हुआ वो समान है, किंतु विभिन्न प्रकार के कार्य करने के कारण उनका आकार और उनके कार्य भिन्न है। उदाहरण स्वरूप मानव के आगे वाले हाथ, four limbs of human beings, मानव के हाथ, पक्षी के अगले पंख, व्हेल का ब्लबर, चमगादड़ के आगे वाले पंख, इन सब का क्या है? इन सब का संरचना समान है। अगर आप इनकी अस्थियाँ देखें तो उतने ही अस्थि उपास्थि उतने ही भाग मिलेंगे, किंतु इनके कार्य क्या हैं? अलग-अलग हैं। घोड़े के आगे वाले पैर भी, मानव का हाथ, घोड़े का पैर, व्हेल का ब्लबर, पक्षी के पंख, चमगादड़ के पंख, काम अलग-अलग करते हैं। पक्षी चमगादड़ में उड़ने का काम करेंगे, व्हेल में तैरने का काम करेंगे, मानव में पकड़ने का काम करेंगे, घोड़े में दौड़ने का काम करेंगे। काम अलग है, इनका आकार भी अलग है, किंतु इनकी संरचना समान है। ये हुए होमोलॉगस ऑर्गन। एनालॉगस में इसका उल्टा हुआ, वे बाहरी संरचना में समान है किंतु उनकी आकार की सम, उनकी आकार की समान है, अर्थात उनका मॉर्फोलॉजी बाहर से वो देखने में समान है, किंतु उनकी ओरिजिन एक कॉमन पूर्वज से नहीं हुई। वो अलग-अलग कार्यों के अनुरूप ना होते हुए भी समान कार्य करते हैं, किंतु उनकी आंतरिक संरचना अलग-अलग है। ये हुए तुल्य रूप अंग। संदेह की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। समजात अंगों का विकास समान होता है, कार्य भिन्न होता है। तुल्य रूप अंगों का कार्य समान होता है, विकास भिन्न होता है। तुल्य रूप अंग के उदाहरण देख लीजिए, पक्षी के पंख, चमगादड़ के पंख, इसके अतिरिक्त तितलियों के पंख। काम क्या है? सब उड़ने का करते हैं, किंतु इनकी संरचना अलग-अलग है। ये तुल्य रूप अंग हुए। अब आपको उत्तर मिल सकता है, समजात अंगों की उत्पत्ति एक समान पूर्वजों से होती है, जबकि तुल्य रूप अंगों की उत्पत्ति भिन्न प्रकार के पूर्वजों से होती है। एकदम सही कथन है।
दो, समजात अंग उन अंगों के उदाहरण है जिनकी रचना समान होती है, किंतु उनका प्रकार भिन्न भिन्न होता है। तुल्यरूप अंग ठीक इसके विपरीत होते हैं, एकदम सही है। समजात अंग आकार की में समान होते हैं, किंतु तुल्यरूप अंग नहीं, एक कथन गलत है। समजात अंग आकार की में भी समान नहीं होते। अरे, मानव का हाथ, घोड़े का पैर, पक्षी का अगला पंख, चमगादड़ का पंख और व्हेल के बलबर क्या समान है? नहीं समान है। कथन तीन गलत है, कथन एक दो सही है। विकल्प ए सर्वश्रेष्ठ उत्तर है प्रश्न संख्या इकतालीस के लिए।